हेलो फ्रेंड्स दिस इस एश्पिशिंग एंड वेलकम टू इश्मार्टर एवरीड़े डियर फ्रेंड्स CCS यूनिवर्सिटी यानि की चौधरी चरण सिंग यूनिवर्सिटी जो मेरट की है उसमें बीट शेकेंड डियर में आपके छे सब्जेक्ट हैं है ना पहला है क्रे सिख्षा होता है इसमें जो पेपर फर्स्ट है आपका क्रियेटिंग एर इंक्लूसीव स्कूल समावेशी विद्याले का सरजन यहां से किस प्रकार से कोश्चन्स पूछे जा सकते हैं कौन कौन से कोश्चन्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं आज हम इसी पॉइंट पर ठीक से प्यार देंगे लाइक करेंगे कमेंट करेंगे तो हम और भी इंपॉर्टेंट कोश्चन्स आपके लिए लेकर आएंगे और आपके क्लासेश भी कांटिनू करने वाले हैं हाला कि अब तक कानपूर यूजिस्टी को टार्गेट करते वे बिए से क्लासेश चल लाई देखिए आपके पेपर का नाम ही समावेशी विद्यालय का सरजन है यानि की कोश्चन्स आपके ज्यादा तर बनेंगे समावेशी सिक्षा से तो समावेशी सिक्षा का अर्थ समावेशी सिक्षा के क्या उद्देश होते हैं समावेशी सिक्षा की क्या होश्चता है और समा बहुत ही ज्यादा कोशन बनने के चांसे जोते हैं जो भी कोशन होगा समवजी सिक्षा पर मुस्टी डिपेंड होगा तो इसके अर्थ उद्देश आवजश्यक्ता सिध्धान्त पढ़ लेंगे आपकी सारी प्रॉब्लम सौल्व हो जाएगी फिर दूसरा कोशन होता है यह कोशन बहुत पुछाता है एक सिच्षक को किस प्रकार समावीशी एक सिच्षक कक्षा को किस प्रकार समावीशी बना सकता है भाई आप सिच्षक है तो बात हो रही है समावीशी शिक्षा की तो सिच्षक और समावीशी सिच्षा के ऊपर एक इ डाले हैं । आप उप राथ्मिटा देंगे पहले इनको क्लिर करेंगे फिर बार्बकी कुछ पढ़ेंगे JULY क्या प्रता है Q15 का मतलब है कि क्या प्रता है बहुत चांचा बढ़ते है उसी के साथ एप वीचिष्ट यानी कि एक से बढ़कर स सब सूपर कुश्चन्स हैं विशिष सिक्षा और समाविशिष इच्छा इन दोनों में क्या अंतर है क्या डिफरेंस है क्या भिनिता है बहुत अच्छी तरीके से पढ़िएगा नेक्स्ट वन प्रतिभासाली बालकों के लिए सैक्षिक प्रावधानों की विवेचना कीजिए जो प्रतिभासाली बालक है उनके लिए क्या सैक्षिक प्रावधान किये जाएं क्या होने चाहिए जिससे प्रतिभासाली बालक और जदा निखर करके उभर करके सामने आएं त नेक्स्ट है समावेशी सिक्षा के अंतरगत बालक पर विद्याले वातावरण और पर्यावरण का क्या प्रभाव पढ़ता है इस प्रिकार से कोश्चन आपका बनता है जो की सूपर इंपोर्टेंट है नेक्स्ट कोश्चन है हमारे सामने 7 नंबर समावेशी सिक्षा में अध्यापकों की भूमिका और जिम्मेदारी वाह क्या कोश्चन है मतलब मैंने कहा ना कि समावेशी सिक्षा और अध्यापक से रिलेटेट एक कोश्चन जरूर पूछेगा तो समावेशी सिक्षा और अध् क्या है इसके उद्देश और लाभों का वर्डन कीजिए बहुत ही बेतरनी कोश्चन है आगे बढ़ते हैं दल या टोली सिक्षन का अर्थ परिभाशा और उद्देश बताईए दल या टोली सिक्षन क्या होता है इसका आर्थ क्या होता है इसकी परिभाशाएं क्या होती है इसका क्या उद्देश्ट है इसको करने का दल्या टोली सिक्षन का ठीक है अच्छा क्यूर्शन है यानि की ए लर्निंग जिसको हम इलेक्ट्रानिक सिक्षन भी कहते हैं इसका मैंने यह मैं टॉपिक पढ़ा चुका हूं आप देख लीजिएगा और यह जो इदिगम है यह लखनोई जो इस्टी में तो बीट फर्स समेस्टर में है लेकि यह मैं करा चुका हूं भी दो तिन दिन पहले कराया है आप इसको करते हैं कि देखिए आदर्स समावेशी सिख्षक के गुण वह क्या क्योंशन है एक आदर्स समावेशी सिख्षक के अंदर क्या क्वालिटी जोनी चाहिए क्या उसके गुण होने चाहिए यह आपको लिखने हैं समावेशी सिख्षा में निर्देशन और परामर्स को समझा यह हलांकि निर्देशन और परामर्श कानपुर में तो अलग-अलग सब्जेक्ट है इसके लेकिन आपके हाँ समावी सी सिक्षा में निर्देशन और परामर्श को डाल दिया गया है तो बहुत important super important questions है मैंगी इस मैंने सिर्फ आपको 13 questions करा हैं जो की super important है एक से बढ़कर एक questions है अब आप comment करके बताइए कि क्या आपकी thesis की classes proper तरीके से चला दी जाएं कि आप लोग जो है classes करना चाहते हैं अगर चाहते हैं तो comment करके बताइए और इसी प्रकार से मैं आपको paper second third fourth सबके important questions super important questions दे दूँगा ठीक है और यह जो आप देख पा रहे हैं यह हमारा दूसरा चैनल है SP सरफ vlogs के नाम से यहां अपने vlogs share करते हैं लिंक description box में है आप चाहें तो हमें यह follow कर सकते हैं ठीक है अपनी क्लास CCS University की साथ मैंने काफी दिन बाद पहली क्लास दी है इसे पहले हम क्लास चला रहे थे अपने दोस्तों तक जरूर शेयर कीजेगा इसको comment करके जाईए बताईए